दोस्तों अभी जंगल में घूमने आए थे तो यहाँ पर Tiger के पगमार दिखे हैं, आप लोगों को भी दिखाते हैं। देखिए ये गोला।
Vlogger KP Singh को Vlogger KP Singh को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करो।
दोस्तों जय हो करम की, मैं केपी आपका दोस्त और आपका होस्ट KP Singh Sawai Madhopur से। दोस्तों अभी मैं ranthambhore रोड पे हूँ, मॉर्निंग वॉक पे आए हुए हैं और मॉर्निंग वॉक की हम लोग जो बात करें तो ranthambhore रोड पे बहुत ही अच्छे अच्छे नज़ारे हैं यहाँ देखने के लिए। और सुबह सुबह यहाँ सफारी के लिए लोग बाग जाते हैं, देख पा रहे हो आप लोग, ये जिप्सी है जो कि जंगल की ओर जा रही है। और ऐसे में हम लोग आपको दिखाते हैं ये विवेकानंदपुरम, जो विवेकानंदपुरम कॉलोनी है वो ranthambhore रोड की वीआईपी कॉलोनी मानी जाती है। एक समय था जो यहाँ पर लोग बाग सोचते थे कि यार हम लोग अंदर कैसे जाएंगे, लेकिन आज यहाँ पर प्लॉटों की बात करें तो करोड़ों के यहाँ प्लॉट मिलते हैं। और मेरे साथ में भगवान जी हैं, उनसे भी हम लोग बात करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि ranthambhore रोड के जो nature है उसकी क्या महत्व है। तो चलते हैं हम लोग हमारे भगवान जी के पास में और हमें बहुत कुछ बताएंगे इस ranthambhore के बारे में।
जय हो कर्म की। मैं भगवान माली KP Singh जी के साथ सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक पर ranthambhore रोड पर आए हुए हैं और आज हमने इस प्रकृति के नज़ारे के बीच में हमने शुद्ध हवा इस शरीर को पोषण देने के लिए जो हमने इस ये शुद्ध हवा हमारे शरीर में ब्लॉकेज को वगैरह जो होती है इनके सबको खोलती है और हमारे सारे दिन को तरोताज़ा रखती है। जिस तरीके से हम भोजन ग्रहण करते हैं उससे पेट भरता है, परंतु इस शुद्ध हवा से हमारे पूरे शरीर में एक्टिवनेसता सारे दिन रहेगी और हम सारे दिन एक्टिव होके काम करेंगे। जिस तरीके से बाहर के विदेशी लोग लाखों रुपए दे के इस प्रकृति के नज़ारे को देखने के लिए आते हैं, हम फ्री में इसके आनंद ले रहे हैं। जय हो गणेश जी महाराज की।
दोस्तों जैसा आप सबको लोगों को मैं बताता रहता हूँ कि कर्म प्रधान है, तो देखिए कर्म प्रधान है। सुबह सुबह अभी बज रहे हैं साढ़े छः और साढ़े छः बजे देखिए एक व्यक्ति है जो अपने कर्म पे निकल चुका है, क्योंकि अपनी आजीविका चलाने के लिए कर्म तो करना ही पड़ेगा। और ये कर्म अपने को नहीं, अपने आप को और अपने शरीर को और मानव को कर्म ही महान बनाते हैं, क्योंकि कर्म अगर महान बनाने के लिए कहीं ना कहीं कर्म तो आप लोगों को करने पड़ेंगे। तो दोस्तों इस कर्म का महत्व समझे, कर्म करें कांड नहीं। कहावत है कि कांड मत करो कर्म करो, और क्योंकि कर्म आपको कहीं ना कहीं शिखर पर जरूर ले जाते हैं, अपनी आजीविका चलाने के लिए कर्म करना पड़ता है। तो इस कर्म का महत्व समझे। दोस्तों अभी जंगल में घूमने आए थे तो यहाँ पर Tiger के पगमार दिखे हैं, आप लोगों को भी दिखाते हैं। देखिए ये गोला हो रहा है और इसके बीच में आप लोगों को नज़र आ रहे होंगे ये Tiger के पगमार है। और भी आप लोगों को दिखाते हैं, आगे चलते हैं। ये देखिए आप, ये अच्छी से देखिए, गौर से देखिए, ये दिख रहे हैं।
ये देखिए जी, छोटा सा ये देखिए, यानी कि मूवमेंट है यहाँ Tiger का। अभी यहाँ पर ट्रैकिंग वाले आए थे, उन लोगों ने गोला किया और उसके बाद में यहाँ काफ़ी आगे आगे तक जा रहे हैं। ये देखिए, ये नज़र आ रहे होंगे आप लोगों को। तो यहाँ जंगल के अंदर यहाँ मूवमेंट है, ये देखिए बहुत लंबे समय तक आगे तक जा रहे हैं। और ये भी ताज़ा ही है, ये भी नहीं है कि पुराने हों। ये देखिए, ये ताज़ा ही है यहाँ। और ये जंगल है, देखिए जंगल एरिया। आप लोगों को अंदर भी लेके चलते हैं हम लोग, चलेंगे। और अभी और भी स्पष्टता वाले भी दिखाएंगे आपको। देखिए स्पष्टता में, ये देखिए नज़र आ रहा है ना आपको, ये Tiger के पगमार्ग है और यहाँ मूवमेंट है आसपास कहीं ना कहीं। तो देखते हैं हम लोगों को Tiger दिखता है कि नहीं दिखता है, देखते हैं। ये देखिए जंगल है, जंगल में है हम लोग।
मैं भगवान माली KP Singh जी के साथ ranthambhore रोड पर जब घूमने निकले सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक पर, तो KP Singh जी ने कहा कि चांदमारी हनुमान जी का मंदिर है तो वहाँ पर चलते हैं। तो हम ranthambhore रोड से चांदमारी हनुमान मंदिर की तरफ जैसे ही गए तो हमने देखा है कि प्रातः सुबह सुबह Tiger के पग मार्ग हमने इस धरा पे देखे और देखने के बाद उसके पीछे पग मार्ग के पीछे पीछे हम चलते रहे। चलते चलते हमने देखा कि हमें कोई Tiger के दर्शन हो जाए या दिख जाए तो आज का दिन हमारे लिए अविस्मरणीय हो जाए, क्योंकि शहर में तो हम घूमते रहते हैं परंतु इस जंगल के बीच में हम घूमने का अवसर बहुत कम मिलता है। जय हो कर्म के लिए।
दोस्तों, जैसा आप लोगों को मालूम है कि मैं सुबह सुबह nature के देखने के लिए निकल जाता हूँ और मॉर्निंग वॉक मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद है और nature ही पसंद है। और nature के बीच में ही अगर हम लोग बात करें तो मैं अभी चांदमारी के यहाँ आया हूँ और चांदमारी की जब बात करते हैं तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा भयानक बड़ का पेड़ है जो सालों पुराना है, वो आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए ये बड़ का पेड़ है और इस बड़ के पेड़ के यहाँ की बात करें हम लोग तो बहुत ही सुंदर बड़ का पेड़ है। इस बड़ के पेड़ को देखने के लिए है ना लोग काफ़ी दूर दूर से आते हैं, लेकिन आज मुझे ऐसा लगा कि यार मुझे है ना ये आप लोगों को दिखाना चाहिए। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है, ये बताइए आप। और साथ में यहाँ पर एक स्थान भी है बालाजी का। ये देखिए बालाजी का स्थान आप लोगों को नज़र आ रहा होगा, अंदर है, बहुत यानी कि बहुत पुराना प्राचीन मंदिर बताया जाता है इसको। और मैं बचपन से यहाँ आ रहा हूँ, तो आप लोगों को अंदर के भी दृश्य करा कराऊंगा मैं। तो चलते हैं अंदर। तो दोस्तों, जैसा आप लोगों को मैं बता रहा था कि मेरे साथ में भगवान जी भी है, देख पा रहे हो आप लोग। और अब अंदर चलेंगे हम लोग। और ये बहुत ही प्राचीन मंदिर है, बहुत पुरानी मूर्ति बताई जाती है इसको। ये देखिए, और हमारे साथ ये देखिए, सबसे पहले तो ये देखिए यहाँ ये धूना है, बहुत अच्छा कर दिया, पहले से बहुत बेहतर कर दिया, बहुत ही अच्छी जगह। और देखो ये भक्त लग रहा है हमारा। जय हो करम की जय हो। ये देखिए, ये आप मूर्ति देख रहे हैं, ये बहुत पुरानी मूर्ति है। देखिए इसको मैं बचपन से देखता आ रहा हूँ, काफ़ी साल पुरानी मूर्ति है। और यहाँ के जो दर्शन होते हैं ना nature के बीच में, वो बहुत ही अच्छे लगते हैं, बहुत ही सुंदर। और यहाँ एक अलग संतुष्टि मिलती है, क्योंकि कहीं ना कहीं हर व्यक्ति अपनी संतुष्टि ढूँढने के लिए लगा है। तो संतुष्टि ढूंढनी है तो आप जंगल के अंदर जाएं, nature के पास जाएं और ऐसे अद्भुत स्थानों पर जाएं जहां आपको अलग से एक अनुभूति मिलती हो। इस अनुभूति के बीच में ही हम लोग यहाँ पर आए हुए हैं। तो आपको कैसा लग रहा है यहाँ?
बहुत ही अच्छा फील हो रहा है। इस पर्यावरण के बीच में हनुमान मंदिर है, वंडी के बालाजी, यहाँ पर शिव स्थान भी है और यहाँ पर हमारे जो लोग बाग हैं पूजा पाठ के लिए भी आते हैं और सुबह सुबह इस पर्यावरण की शुद्ध शुद्धता के लिए यहाँ पर पधारते हैं।
जब मैं जंगल के बीच में यहाँ चांदमारी के स्थान पर आया, जहाँ की स्थान है यहाँ हनुमान जी का, बनखंडी बालाजी कहते हैं, ये बहुत सुंदर तो है ही, उसके साथ साथ में जो पेड़ के बीच में जो यहाँ पर है अलग से एक चीज़ें नज़र आ रही ना, ये बड़ का पेड़ है और इस बड़ के पेड़ के अंदर से जो सिंदूर लगा रखा है या तस्वीर है वो बहुत ही सुंदर दिख रही है। और जंगल के बीच में जब इस तरह के स्थान होते हैं तो एक अलग ही नज़ारा होता है और ये महसूस होता है कि हाँ यार कहीं ना कहीं भगवान है, तो भगवान यहाँ नज़र आते हैं nature के बीच में। प्रकृति ने वास्तव में हर चीज़ को अपनी जगह सेट किया हुआ है। तो ये चीज़ें सब देखकर मुझे तो बहुत ही अच्छी अनुभूति होती है। आप लोगों को कैसा महसूस होता है आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताएं। दोस्तों अगर ये ब्लॉग आपको पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और चैनल पर नए तो घंटा ज़रूर बजाएं, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा।